अब इस्राइल ने कैसी मिसालों को इंटेसेप्ट किया इस्राइल का डिफेंस सिस्टम आईरें डोम जिसके आप हमीशा चरचा सुनते हैं क्या केवाल आईरें डोम काम कर रहा था इरान तो कह रहा है कि किसी भी सिस्टम ने काम नहीं किया उनके जादा तरा अटाक कामयाब हें लेकिन आपको समझना होगा कि इस्राइल का डिफ्रेंट सिस्टम के वन एक लेट का नहीं है बलकि इसमें कुल तीन लेएर हैं, तीन लेएर काम करते हैं. पहनी लेट जिसका जिक्र हम उने किया आइरें डोम यह 70 किलो मीटर की रेंज में मिसाल को इंटरसेप्ट करने की क्षमता रखता है और जो यह 10 किलो मीटर आप देख रहे हैं जब एरियल अटाक होता है इसके अल्टिट्यूट के हम बात करते हैं तो 10 किलो मीटर तक की दूरी से इस रेंज इसे अगर इस्राइल पर कोई अ जानते हैं 300 किलो मीटर की रेंज में मिसाल को इंटरसेप्ट करने की ताकत रखता है और उसे द्वस्ट कर देता है और वहीं एरो सिस्टम की बात करें तो 2400 किलो मीटर यानि की लंबी दूरी की बालस्टिक मिसाल अगर आप इरान के इस हमले को देखे तो चूकि यह 300 किलो मिसाल यानि सूपरस्वानिक बालस्टिक मिसाल का इस्तमाल हुआ था जिससे आइरें डोम ने नहीं बलकि डेविट स्लिंग ने इंटरसेप्ट किया और इसे द्वस्ट कर दिया और इसलिए इस्राइल ये दावा कर रहा है कि ज्यादतर हमले नाकाम रहे इरान बड़ी ता और याई deck तो नाकाम बताया ने इस дост门 याहू ने कहा कि और अमज़ गलती है तहरान को इसकी कीमत चुकानी होगी इसवराइल भुराई के खिला लड़ रहा है इसवराइल पर जो हमला करेगा था हम भी उसवर इरान ने आज रात एक बड़ी गलती की और इसे इसकी खिमत चुकानी पड़ेगी इरान का शासन हमारी रक्षा करने के हमारे दृट संकल्प और हमारी दुश्मनों के खिलाफ जवावी कारवाई करने के हमारे दृट संकल्प को नहीं समझता है हम अपने द्वारे स्थापित नियम पर कायम रहेंगे जो कोई भी हम पर हमला करेगा हम उन पर हमला करेंगे ये सच है हम बुराई के जड़ से लड़ते हैं ये यहूदिया और सामरिया के लिए सच है ये गाजा लिबनान यमन सीरिया के लिए सच है और ये इरान के लिए भी अधर अमेरिका ने भी ये क्लियर कर दिया है कि इसी भी कंडिशन में वो इसराइल के साथ खड़ा है अमेरिका ने इरान के इस कदम के निंदा की और कहा कि वो इसराइल की रक्षा के लिए कमिटेट है कि इस पर कर देकर वार कि वो इसे लुषच में भी ओराइल मेंट ऴई य्टिते ल basin бывает कि एत्व करदा बेक्ष्ब आदे कि लिए इस अच्वेश्ण मिएपक만 के नarmed है this attack. We demonstrated once again our commitment to Israel's defense will remain in very close touch with Israel and other partners in the region. The system of Israel's defense will remain in the region of Israel and the defense and the defense will remain in the region. If the regime of Zionist government reached the state, the control of the U.S. and Europe and the other wars, या अलिय हाकिमियत व्तमामियत। । खरेखी अाध्य मावार्दाव। अमलियात अम्छब अम्छब बादर वजगी टक्रार खात चुडिए लिफ वूद हाध्य। पिछले 24 हिंटे में इज़राइल पर एक साथ कई फ्रंट से हमला हुआ है इरान जहां मिफायल दागी लगनान में हिजबना भी इज़राइली फॉज प्रच प्रचाथ कर रहा है तेल अवीव में जाफा में आतंकी हमला हुआ इज़राइल की राज़्था ने तेल अवीव के पास जाफा में आतंकीयों ने अंधा दुन फाइडिंगी जिसमें आच लोगों के बार के गई कई लोग खायल बताय जा रहे हैं जिसके तस्वीरे आपके साथ नहीं जाफा जाके आतंकीयों के तस्वीरे भी बाहर आ चुकी हैं इज़राइली सुरक्षा बलो ने दो आतंकीयों को धेर कर दिया वो दोनों आतंकी इस वक्त आपको तस्वीर में नज़रा रही हैं हलाकि इन दोनों आतंकीयों को इज़राइल की फोर्सिस ने मार किराया इरान लगातार इस कोशिश में है कि अपने एर सिस्टम के जरीए यानि कि हवाई हमलों के जरीए वो इसराइल को नुक्सान पहुंचाए लेकिन इरान भी जानता है कि इसराइल का डिफेंस सिस्टम बहुत ही मस्बूत है और इसलिए वो आतंकी भेज कर भी इसराइलियों प पर अचैक करवा रहा है इसी कड़ी में ये दो आतंकी जाफा में जिन्होंने सिविलियन्स को निशाना पनाया हाला के दोनों ही आतंकी धेर कर दिये गए हैं ये वहां के ट्रेन के तस्वीर आप देख रही है जहांसे आतंकी दाखिल हुए इन्हें मार किराया गया उधर इसराइल ने भी इसाफ कर दिया है कि अब वो पीछे तो हटेगा नहीं जब तक उस पर हमला करने वाले हमास और हिजबुला जैसे तमाम संगचनों को पूरी तरह से वो निट्रिलाइफ नहीं कर देता तब तक वो चुप नहीं बैठेगा बेरूत में इसराइल की ये स्ट पर तोड एर स्ट्राइक कर रहे थे लिबनान में हिजबुला के ठीकानों पर इसराइली एर फॉर्स ने जम कर बंब बरसाए आईडियेफ के हमले में हिजबुला के कई ठीकाने पूरी तरह से तबाह हो गए हैं ये देखे तस्वीरे